हलो बच्चो कैसे हैं आप लो पढ़ाई कर रहा हैं के नहीं कर रहा हैं पढ़ते रहे हैं आप लो तो आज इंटर्मेडले 12 के बच्चों के लिए इन्वाइस का चेप्टर चला आथा जैसे कि कल मैं उसका इंटोड़क्शन बताया था आज उसमें से कुछ क्वेशन ओवरे भी चलेंगे ताई आज सुन करते हैं कुछ क्वेशन की हो ठीक है हमारे वीडियो की इसी तरह देखते रहे हैं लाइ सब्सक्राइब करते रहे हैं और अधिक से अधिक बच्चों को सेयर करें चलिया यह सुन करें सब्जेक्ट हमारा है ब्यवसाइक संगठन ध्यान दीजेगा यह मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेशन है क्योंकि बीजक और बिक्री वीवर इसमें से बोड के एकजाम में एक क्वेशन स्योर है कि पूछेगा देवसाइक संगठन या के ट्वेल्थ के बच्चों के लिए जिसमें हम चेक्टर पढ़ रहे थे बीजक बीजक मतला इन्वाइस सबसे पहले हम यह जानेंगे कि इन्वाइस कैसे बनाया जाता है विक्री वीवर हम कैसे तयार करते हैं तयार करने से ज़्यादा जरूरी है कि हम एक क्वेशन के उर बढ़ते हैं क्वेशन में हम क्या चलेंगे इधर मैं क्वेशन लिख रहा हूं माले यह कोई मैसर्स कोई कंपनी वाला है या किसी कोई फर्म वाला है एक एट उजेट कोई भी फर्म ले लीजिए जैसे मैसर्स कानपूर मैसर्स कानपूर फैन्सी लिंक्टेड यह क्या है एक बिजनस वो फैन्सी वस्त्रों को करिये दिख रेता है ठीक है मैसर्स कानपूर फैन्सी लिंक्टेड ने मैसर्स गोरःपूर मैसर्स गोरःपूर राज इलेक्ट्रिकल्स मैसर्स राज इलेक्टिकल्स को निम्न माल वीचा तो निम्न माल वीचा रहां दीजेगा मैसर्स कानपूर फैन्सी लिंक्टेड एक कंपनी है विक्रेता है उसने मैसर्स गोरःपूर राज इलेक्टिकल्स को निम्न माल वीचा अब क्या माल वीचा क्योंकि वीजेग को ही मनाया जाता है जहां इनक प्रिएदा को कुछ माल भेचता है और बेचने के बाद से उसका सारा इस्ट्यमेट तयार करके विवरन इस्ट्यट्मेंट तयार करके वह क्रेटा को सुकूर। करता है क्या वेचा 50 ceiling fan 50 ceiling fan fan मैंने पंगा जिसका rate है जिसका rate है 800 रुपिया प्रफी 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 एक item यह बेचा दूसरा item उसने क्या बेचा 24 टेबल fan टेबल यह हो गया आपका 500 रुपिया प्रफी प्रफी ठीक है ठीक इसी तरह 20 प्रेस बेचा उसने प्रफी प्रफी प्रेस 200 रुपिया प्रफी प्रेस माल लेजे 40 हीटर बेचा प्रती 100 रुपिया प्रती हीटर ठीक है बतलाब मैसर्स कानपूर फैंसी लिम्टेड जो हमारा है वो गोरफ मैसर्स गोरफ पूर राज इलेक्रिकल्स को यह चार आइटम्स चार समाने बेचा अलग-अलग क्मांटिडी और अलग-अलग रेट से अब नीचे उसने माल भेजने में निम्न बेचिया अब यह जानिए कि उसने क्या-क्या बेचिया उसने क्या-क्या बेचिया मतलब खर्च किया ज्यान दिजिएगा पहला है पैकिंग पैकिंग उसने 500 रुपिया इसमें खर्च किया दूसरा उसने क्या खर्च किया धूलाई धूलाई में उसने खर्च किया 300 रुपिया ठीक है इसके बाद से तीसरे नमबर के क्या किया भाड़ा भाड़ा में 800 रुपया चोथे नम्मर में उसने बीमा भी कराया है माल का इस पर भी 200 रुपया उसने बीमे का भी खर्च दिए मतलब कि बिक्रेता जब क्रेता को माल बेचता है तो माल तो देच दिया, माल भेजने के साथ साथ उसके पहुचाने का भी कार्य करता है पहुचाने का कार्य करता है वहाँ पर निम्न ये खर्चे उसके होते हैं इसका भी उसने जी करते है अब आगे क्या कह रहा है क्रेता को क्सको क्रेता को मतलब खरीदने वाले बिक्री मुल्य पर दस परसेंट ब्यापारिक छूट दी जाती दी जाती है दस परसेंट ब्यापारिक छूट दी जाती और एक सप्ता में नगध धुगतान करने पर करने पर दो परसेंट नगध छूट दी जाती है ठीक है ओके प्रस्ण में यह कह रहा है कि बीजत तयार की बीजत तयार यही आपका कंप्लेट कोश्चन है ब्यां दीजिए अगर कोश्चन को एक बार और पढ़ लीजे उसके बासे प्रफार्मा आपको मैं तयार कर रहा हूं मैसर्स कानपूर फैंसी लिम्टेट एक विक्रेता कंपनी एक संस्था जो माल बेचने करता रही है उसने अपने छोटे रिटेलर को कि गोरपूर मैसर्स राज इलेक्टिकल्स जो है उसको उसने निम्दमाल बेचा बेचा क्या उसने 50 सिलिंग फैन बेचा 800 रुपे के प्रति रेट से चालीज हीटर बेचा 100 रुपे प्रति रेट से उसने माल बेचने में निम्न खर्चा किया पैकिंग पे 500 रुपया दूलाई पर 300 रुपया भाड़ा पर 800 रुपया बीमा पर 200 रुपया करेता को विक्री मुले पर 10 परसेंट बैपारी छूट दी जाती है उ वह चूट जो माल की विक्री बढ़ाने के लिए सभी प्रकार की ग्राहकों को एक समान रूप से चूट दी जाती है तो उसे वैपारी छूट का आ जाता है और नगत छूट क्या होती है कि जब क्रेटा नगत माल का भुक्तान करता है तो वहाँ पे जो चूट दी जाती है नगत छूट का लाती है वैपारी छूट का लेखा पुस्तकों में नहीं किया जाता है लेकिन नगत छूट का लेखा पुस्तकों में किया जाता है इसका अगले वीडियो में हम बताएंगे और आगे कर रहा है कि विक्री मुल पर 10% वैपारी छूट दी जाती है और जदी कैसे बीजक बनाएंगे तो सबसे पहले हम बीजक बना रहा हैं ध्यान दिखेगा तो यह आपका पेज है इस पेज के सबसे उपर बीचो बीच में माल जी यह तो आपका क्वेश्चन हो गया था क्वेश्चन हो गया था इस पेज के सबसे बीचो पीच में क्या हम लिखेंगे उस ब्यक्ति का नाम, किस ब्यक्ति का नाम, जो माल बेच रहा है, उसका नाम लिखे, माल बेचने वाला काउन है, मैसर्स कानपूर फैंसी लिमिटेड, ठीक है, या बिक्रिता, ब्यान दीजिए गर वीज़क तयार करते वीक्रति का नाम पेच के सबसे ऊपर बीचों बीच में होना चाहिए, इसके पास से इसके राइट साइड में, उस अस्थान का नाम होना चाहिए, जहाँ वीक्रेता कमपनी है, वीक्रेता कमपनी कहां? कान बूर गया है उस कान उस अस्थान के जस्ट नीचे उस डेट का उलेख होना चाहिए जिस डेट में उसने माल देचा है माल लेजे कोई भी डेट है जैसे आज ही है माल लेजे है 6 कितना है 8 2,000 ठीक है ठीक इसी तरह मैसस कान पूर लिमिटेट के जस्ट बाई साइड में नीचे ज्यान दीजे होना चाहिए तार का पता जो भी उसके टेलीग्राम का पता है वो होना चाहिए टेलीग्राम का पता कुछ भी हो सकता है क्या हो सकता है माल लेजे सेर कुछ भी हो सकता है उसका अपना टेलीग्राम का कोड जो यह सेर हो सकता है आकास हो सकता है मंदक नहीं हो सकता है किसी का नाम हो सकता है किसी बस्तु का नाम हो सकता है कुछ भी हो सकता यह कोई और निया कैसे हो ABCD भी हो सकता है ठीक है फुरा स्वीर अच्छा नहीं लग रहा है इसको हम ABC कर देए टेलिग्राम का पता क्या हो जाएगा ABC इसके बास से उसका phone number होगा phone number phone number में 05392732 कुछ भी हो सकता है जो उसका real number है यह भी कोई जो नहीं है question हल करते समय यह real number नहीं डारा जाता है आप जो सुझदा हो वो अंग डाल दीज़ेगा ठीक है उसके बास से उसका code होता है code A, B, O, B, C, D कुछ भी लिख सकते है 1, 2, 2 कुछ भी लिख सकते है code जो भी आप यह प्रस्में दिया गया है जो पूर लिखे जब यह समाथ हो जाएगा तब मैंसर सकानपूर Fancy Limited जहां लिखे है और यह आपका टेलिग्राम का पता का अग्रेस खतम होने के बास है एक चोपूर कालम बनाए जाएगा ध्यान दीजेगा चोपूर कालम बनाएगा इस कालम में क्या लिखा जाएगा यद्यान दीजेगा लिखा जाता है सबसे पहले बीजक संख्या क्या लिखा जाता है बीजक संख्या बीजक संख्या भी प्रस्न में बीजक संख्या दिया है तो ठीक है तो आप अपने मन से कुछ भी लिख सकते हैं, क्या लिख देंगे? टू-थी-थाइव एक चीज और लिखा जाता है, आदेश संख्या आदेश संख्या कुछ भी लिख सकते हैं? एवी-वन हूँ ठीके? यह प्रफार्मा है द्यान दीजेगा प्रफार्मा का विश्यस महपतो होता है तिसलिए प्रफार्मा को गाहिए अब यहां पे द्यान दीजेगा सबसे ऊपर लिखें है मैसस कानपूर सबस्री गुरपुर्पूराज एलेक्ट्रिकल्स प्रेंग है सबस्री गुरपूराज एलेक्टिकल्स यदि कुश्चन में कोई सर्थ दी गई है तो यहां सर्थ ही लिखा जाता है सर्थ क्या था कि जड़ी वो एक सप्ता के अंदर भुगतान कर रहा है तो दो परसेंड नगत छूड़ दी गई लिख देंगे एक सप्ता के अंदर भुगतान करने पर भुगतान करने पर दो परसेंट नगत छूड़ ओके अब इसके बाद से हमारा प्रुफार्मा सुरूड नियान दीजेगा प्रुफार्मा एक प्रुफार्मा ही है इदर से यह एक गिया हो जाएगा और एक और कालम होगा रहन दीजेगा इसमें हम लिखते हैं मात्रा क्या लिखते हैं मात्रा इसमें लिखते हैं बीवरा क्या लिखते हैं बीवरा इसमें लिखते हैं दर इसमें लिखते हैं रकम इसमें लिखते हैं कुल रकम ठीक है अब यहां से सुरू करेंगे कि हमने क्या-क्या उसको बेचा है पूरा इस्टेट्मेंट इसका त्यार करके बेचा है पहले पच्चास सीलिंग फैन लिखेंगे पच्चास सीलिंग फैन प्रती आठ सो मतलब एक फैन हमने आठ सो में बेचा है तो पच्चास फैन का दाम कितना हो गया बुणा कर दीए इसको एक दो तीन आठ प्रच्चन चालीस को दिकत के दूसरे नंबर पर क्या वेचा है 24 कि प्याबुल फैन के रपया प्रती पांच रुपया मतला ये टेबल खादाम फैन का दाम पांक सो रुपया तो चोविस टेबल खादाम कितना हो भुना कर दीगे 5, 24, 20 तू 12,000 तीसरे नंबर पर बेचा है 20 प्रेस, तो लिख देगे 20 प्रेस कितना है प्रती 200 रुपिया मतलब एक प्रेस का दाम 200 रुपया तो 20 प्रेस का दाम कितना होगा फिर गुणा कर देंगे कितना हो जाएगा दो दुनी चार रुपया ठीक रहा चौथा समान क्या भी बेचा है हमने 40 हीटर 40 हमने हीटर बेचा है प्रती 100 रुपया कितना हो जाएगा उड़ा कर दीजे एक दो तीन जीरो अच्छार ठीक जो जो समान हमने बेचा है उसका इस प्रुपार्मे में हमने जिक्र कर दिया जिक्र करने के बाद से हम क्या करेंगे किसका यहीं पर टूटर कर देगे इसी कॉलम में इसमें नहीं है द्यान जीजेगा तीन चार चार आट दो दस चार एक पांच और एक च्छ कोई दिक्कत जब यह हो जाएगा तो इसके पास से प्रॉसेस देख लिजेगे चाहे कुश्चन कोई भी हो समान हमारा कोई सा भी खरिदा बेचा गया हो उससे हमसे मतलब नहीं है कैसे मनाया जाता है यह जीज़्या दमाने रखता है यह जो बेचे हम सबसे पहले उसे बेचने के बाद से सबका टोटल कर लिये हैं अब इसके बाद से हम घटाये लिखा जाता है घटाये में क्या घटाये जाता है? यहां नीचे लिखा हो हो लिखा है कि क्रेता को बिक्री मुले पर 10% ब्यापारिक छूट दी जाती है मतब जो जी माल खरीदेगा उसको 10% डिसकाउंट पिया जाएगा घटाईए लिखा है ब्यापारिक छूट 10% यह किसका 10% जो अभी हम टोटल किये हैं इसका टोटल किये हैं साथ हजार जो जो बीचे हैं उसका कितना परसेंट 10% कितना हो जाएगा 6,000 रुप्या जटाने के बाद से हमारा कितना आएगा 5,000 रुप्या आएगा इसके बाद से और भी कुछ है इसमें कुछ खर्चों का भी लेख किया गया जितने भी खर्चे होते हैं उन सभी खर्चों को इस बिक्री मुल में जोड़ दिया जाता अब लिखा जाएगा जोड़िए समस्त खर्चे समस्त खर्च खर्चे में क्या क्या है चार खर्चे पैकिंग है पैकिंग कितना है 500 रुप्या और क्या है ढूलाई है कितना है 300 रुप्या भाड़ा है कितना है 800 रुप्या और बीमा कितना है 200 सब को जोड़ देंगे हम तो कितना हो जाएगा 8, 2, 10, 3, 5 18 कोई दिकत इस 18 रुपे को इस विक्री मुले में हम क्या करेंगे जोड़ देंगे जोड़ने के बाद से लास्ट फाइनल एमाउंट हम इस कवलर में लिखेंगे 0, 0, 8, 8, 4, 1, 5 और 55,800 अंत में हम यहाँ पे लाइन खीच देंगे और इसका टूटल लिख देंगे यह हो जाएगा हमारा 55,800 कोई दिकत 55,800 जो यह अंक में लिखा गया है 55,800 उसे हम यहाँ सब्द में लिखेंगे क्या 55,800 रुपए मात क्यां दीजेगा ऐसे हमारा बीजग का एक प्रोसेस जब यह एक तरह से एक बीजग कम्प्लीट हो गया है लेकिन थोड़ा सा और इसमें बागी है चुकि जगा इस पेस कम पड़ गया है ध्यान नहीं दिया है लेकि खेर यहां लिखा जाता है भूल चूक लेन देन लेनी देन ठीक ना साइड में भूल चूक लेनी देन नीचे और भी लिखा जा सकता है माल सवारी गाडी से भेजा गेला भेजा मने वो बताया है कि माल सवारी गाडी से हमने भेग दी ठीक ना और भी इसमें नीचे लिखना है साथ है कि बिल्टी संक्या मारा इतना है और भी लिखा जा सकता है कि हमने पेमेंट पंजाम नेशनल बैंक स्टेट बैंक, सेंटल बैंक या जो भी Όने यहां पर किसने लिखने वाला मेसर्स कानपूर फैंसी लिटे है मैसर्स कानपूर ३शाμεना दी हुशा कि कि इसने ईसने बीजग ट्यार इस तरह है आपका कम्प्लेट बीजग तयार है इसको अच्छे से नोट कर एक बार और बताऊँगा आपको दूसरी कोश्चन के साथ ठीक ना तब तक आप इस कोश्चन को अच्छी तरह से समझिए इससे रिलेटेड जितने भी कोश्चन होंगे उस सारे कोश्चन आप करजें क्योंकि बीजक के लिए सिर्फ एक ही प्रोसेस है एक ही प्रोफार्मा है जो आपके इस सामने दिया गया है ठीक न वी जतने त्यार करते समय ध्यान दीएगा सबसे पहले उसके प्रोफार्मे प्रेड दिया जाता है बिक्रेटा का नाम सबसे पेज के बीजो बीज में होता है उसके अब पता झीज तारी को बेचा माये साइड में लेट साइड में तार का पता फोन नमबर कोड लिखा जाता है करेटा का नाम जहां नीचे एक कॉलम बनता है यह चौखो कॉलम अहतकार बनता है जिसमरं B.J. Sankha All emit coffeeềnक होता है या प्रसम में दिया हुआ होता है इसके बाद से करेता का नाम लिखा जाता है इसको हमने बेचा आए सबसरी घुरखपूरा डीलक्टिकल्स यदि कोई कंडीशन या सर्थ दी गई तो उसके बाद उसका उले खिया जाता है। उसके बाद प्रारूफ बना जाता है। इस प्रा रूफ में ऑंक होता है। hospital in five पान्च, पहले मात्रा वीवरण, दर्रकम और I broken लिखने के बाद से जितने को हम तो टॉटल करने के बाद से उस में से वैपारीक छोट घेटा दिया जाता रुपारीक छोट घेटाने एक बाद जितने भी खर्चे होते हैं सब को जूड देते हैं जूड़ने के पास से फाइनल एमांट हम नीचे इसके बास से टोल लखंछ सबसके सिकर कर सकते हैं विज करता है उसका नाम पता स gün कि थी आगे डारैは हमारे वीडियो को आप कांटिनिंग देखते रहिए चैनल को हमारे लाइक सब्सक्राइब करते रहिए आपका कम्प्लीट 12 बोट्स को एक्जाम का सलेवस आपको इसी यूटूब चैनल पर ले दिया जाएगा तब तक के लिए दाद